आप सभी का स्वागत है रवीजोन फार्मिंग लीडर में मैं रवीत यागी आपका होश्ट हैं दोस्त मेरे सभी किसान दोस्तों को मेरे सभी बुजुर्गों को मेरा राम राम तो साथियो आज हम फिर आए हैं सुवेदार जगदीश सिंग के यहाँ पर जहां वो हमें जीरो बजट खेती के बारे में जानकारी देंगे तो चलिए सुरू करते हैं किसान भाईयो हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं सुवेदार साथ आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे रवीजोन फार्मिंग लीडर में तो जो सामने से किसान भाईय या मेरे सस्क्राइबर या मेरे दोस्त देख रहे हैं वीडियो को उन्हें पहले आप अपना परिचे और अपने बारे में पहले जानकारी दें नमस्कार, मैं सुवेदार जगदी सिंग चोहान आर्मी में था, सुवेदार रेंग से रिटार हुआ सन 2011 में और मैंने सोचा कि कोई अलग से कोई प्रोड़क्ट तयार किया जाए तो मैं मश्रूम की तरफ मेरा खचाब हुआ और मैं मश्रूम का काम करना शुरू कर दिया जिसमें की मैंने मिल्की मश्रूम, बटन मश्रूम और ओस्टर मश्रूम ये तीनों मश्रूम मैं इनका प्रोड़क्शन करता हूँ तो सुवेदार साथ जैसे के आपने ओस्टर मश्रूम की बात की तो अब आप जो ओष्टर मसुरूम पैदा कर रहे हैं तो वो आप किस तरीके से पैदा कर रहे हैं देखें ओष्टर मशुरूम कम-क стар cambio में और आसानी से पैदा वाली मुषूम में और इसके अंदर सबसे ज़्यादा जो हैं था मतलब जो और जाद मुटे कर दो आपने कम खर्चे में तो कम खर्चे से मतलब कितना कम खर्चा देखिए आप अधाय के यह सक्षाटा मार रहे हैं मैंने जो है जीरो बजट पर ये ओस्टर मुष्पूम जो ये आपके सामने है ये मैंने जीरो बजट पर के वी के वालों ने किसानों को तोटसाइब करने के लिए फरी में दिया था तो ये मेरे को इसपयन मिला दूसरा जो आजकल पराली को जलाते हैं मैंने किसानों से कहा कि भई आप पराली को मज जलाओ या तो इसको डी कंपोजर का छिरकाब करके इसको खाद बना लो नहीं तो भई थोड़ा सा इसको मैं ले जाता हूँ मैंने उसको जो है लेके और उसकी कुट्टी काटके अट करें और उसको मैंने इसका बूचे में जो है इसको यह कोड़ snelो डालके जो सारी प्रिकरिया होती है इसका सुद्धिकरन करके और मैंने इसके बैग लगाए तो उसमे बीज तो आपको जो है के वी केसे जघ मारे जो डडोक्र गोपाल सिंग है इनके दौरा मिल गया और पराली जो एक बहुत बड़ा इस्सू है आज के टाइम में के पराली जला रहे प्रदूसर्ण हो रहा है कहीं न कहीं आपने उस मुहिम में भी किसान भाईयों का साथ दिया कि वो पराली उनसे कलेक्ट करके और अपने कुट्टी काटके जो है वो उ उसी से कंपोस्ट बनाके यह आपने स्टार्टिंग कर दी तो इसे कहीं न कहीं हम जीरो बजट कह सकते हैं जीरो बजट मेरा इसमें कोई खर्चा नहीं हुआ है आप यकिन करेंगे कि जो मेरे पहले बैग थे जी उन बैगों में ही मैंने इसको लगाया मगावर मैं इसमें एक भी पैसे खर्च नहीं करूंगा और देखता हूं कि इसमें जो है अच्छी मस्रूम सुद्ध मस्रूम इसमें पैदा होगी या नहीं होगी जीरों का उप्चार कर दिया था मैंने और जो यह भूसा होता है इसका जो उप्चार करते हैं तो वो गया था उसके बाद में मेरे His 했.. मेरे growing room को बढ़ेघी क्रोप निकल रहा है तो नहीं क्रॉप ले विजरी है तो शुवेदर साइब जैसे कि यहलिए must ya ओ आप बार जब हम अपने सैन्ट ग्रोंप ले लियре तो तो हम एक टाइम के जो हमारे बैग हैं उनसे हम कितनी बार मसरूम ले सकते हैं आर्वेस्टिंग कर सकते हैं अ कि इसको फर्स्ट जो आपने पूलोतिन जो बैग होंगे उनके अंदर से निकलती लेकिन ये ग्रे कलर की है और ये जो है सिंगल निकलता है ये तो होता है गुच्छे में फूल की तरह निकलती है ये सिंगल सिंगल निकलती है इसकी पाबर और भी जादा है तो इसमें जो है पिन्नी को काट दिया जाता है और बैक को खोल दिया जाता है उसके बाद में उसमे इसमें च्राइक को सुध्रक के पानी सर्फ पानी हो और उसका एसके उपर हलका आप सकते हैं कि पूड गी। और टना चाहिए। अगर नजर आती है तो उसको फिर फाड़ने की जरूत नहीं होती है वो फिर जहां उसमें छेद किये हुए है उसको जरूत नहीं है अच्छा आपने बताया कि जब हम पहली बार कंपोस्ट बर के बैक तैयार कर देते हैं तो उसके कितनी दिन बाद हमें उससे मस्रूम मिलना स सुरू हो जाती है देखिए मस्रूम जो है यह ओस्टर मस्रूम आपको पंदर में दिन शोल में दिन निकलनी शुरू हो जाएगी अच्छा किसमें कब तोड सकते हैं जैसे पनेहड निकलने शुरू हुए छोटे-छोटे मटर के से दाने से निकलने सुरू होंगे जी मटर क तोड़ना पड़े तोड़ना है मतलब जो बढ़े हो गहें वह थोटा निकल रहे हैं अप कि यह nossas हम कितनी ताइम चलता रहे गए देखेशूर्म होतीय है इसका एक फिलो होता है तो पहली कोफ निकली है तो उसका एक फिलो निकलेगा उसको छुटा बड़ा होके सबकुन पोड़ लेते हैं जब उसको हो गया complete उसके बाद में फिर तीन चार दिन के बाद उसमें हम इस पर करते रहते हैं पानी का लगातार इससे क्यों गीले बनाई रखेंगे उनको वो सिचाई के तरीके से बिलकुल इस पर मशीन से हलका हलका इस प्रे मार द सकते हैं अच्छा पंदरे दिन में दो बार पंदरे दिन में दो बार ले सकते हैं तो कुल मिला के यह हुआ के पहले एक महीने उसे मतलब ग्रो होने में टाइम लगा और फिर अगला जो महीना है उसमें हम चार बार इससे जो है मस्रूम ले सकते हैं उसमें एक जहाना होगा कि temperature जो है ये maintain करना पड़ेगा थोड़ा था जी हाँ ओस्टर मुश्रूम के लिए कम चे कम जो है अठारे के असपास maintain बना के रखें और 30 से जादा ना हो 28 से जादा ना हो 28 degree centigrade तक उससे उपर होगा तो मुश्रूम फिर निकलनी बंद हो जाती है और प्रोलम आने चुरू हो जाएगी सुधार साथ जैसे कि आपने जो ये ओस्टर मुश्रूम जिस रूम में लगा रखी है उसकी लंबाई चोड़ाई क्या है देखिए मैंने जो ओस्टर मुश्रूम है ये 9 बाई 15 इसक्वार फिट में लगा रखी है कितने बैग लगा रखे हैं देखिए मैंने जो है इसमें जो अठारे बाई 24 के जो बैग हैं इनका भी साइज होता है छोटे भी होते हैं और बड़े साइज के भी होते हैं तो मैंने मीडियम साइज के लगा रखे हैं अठारे बाई 24 के और ये मैंने जो है 50 बैग लागा कर रखे हूँ 50 बैग जी तो जैसे एक बैग से हमें कितनी ओस्टर मश्रूम प्राप्त हो जाती है एक बैग से ओस्टर मश्रूम जो है टोटल क्रोप की बता हूँ या एक क्रोप की बता हूँ अगर दो कुंटल हम फ्रेस मश्रूम बेकें तो उसकी क्या रेट होगा देखिए ओस्टर मश्रूम यह गरम टेमपरेट्र में होता है साल से साल होती है जी इसकी जो रुखने की जो कैपिशिटी है वह ज्यादा होती है बटन क्या पिक्छा जी तो इसको यह हम इंग इत्ना जली खराब नहीं होती है जी यह यह 1.500 रुपे किलो के आसपास बड़े आराम से मतला फ्रेल हो जात तो चार किलो बैक से होई दो कुंटल हमारे पूरे आपके रूम से होती है एक मतलब एक क्रोप में तो वह जू दो कुंटल है अगर मालया हम उसे DRY करें तो उसमें कितनी हो जाएगी फिर दो कुंटल में देखिए यह जो है इसमें 90 परसेंट जो है इसमें पानी होता है जी बाग इसमें जो मिंट्र मिंटट में मिक्स रहते हैं तो इसको जब ढॉटी कड़ा हैं तो यह जो है जैसे कर एक किलो मुष्रूम है तो सो ग्राम बचेगा याण यानि की एक कुंटल है तो 10kg तो अगर वो आपके कमरे में 20 kg ड्राइ मस्रूम बची इस्तिती दोनों ही देखनी है हां जी फ्रेस सेल हो गई तो फ्रेस नहीं हुई तो हम ड्राइ कर रहे हैं हमें जो सामने से देख रहे हैं उन्हें ये पूरी जानकारी देनी है तो जो 20 kg बची है उसकी मार्किट वैलू क प्रेंट करती है चैसे रुपे से लेकर 800 रुपे और यहों तो 1000 रुपे तक भी जा सकती है अगर हमने माना के 1000 और इधर 600 भी नहीं हम अगर मीडियम क्वालिटी की करते हैं तो हम मान लें के 800 रुपे तो 800 तो 800 तो मतलब यह हो गया कि हमारी 20 kg है तो यानि कि 16 हजार रुप के कमरे से 55 दिन में 16,000 रुपे की इंकम कर सकते हैं बिना किसी लागात के आपने जो जानकारी दी उससे यही मतलब एक बात निकल के आती है तो सुवेदार साथ हम जो आपका यह कमरा है इस से सालवर में कितनी क्रोप ले सकते हैं देखिए सालवर में हम पांच क्रोप ले सकत प्रेश्च पर लेते हैं अच्छा इसमें जून में टेंपरेश्चर जादा ही हो जता है और जनवरी में जो है दस डिग्री से भी नीचे पहुंचा तो कहीं न कहीं आप किसान भाईयों को यह बताएं कि आप इससे कितनी इंकम कर लेते हैं देखिए जब हम पांच क्रोप पैप्लेबिते लिए लेते हैं और सुले हजार रुपे में शोले पच्राइब्सी आपको साल भर हमारे इस्के पैजिक्वेज क्या सकते हैं देखिए इसके लिए आप में बड़ा छा क्या है इसका हम जैसे ड्राइप हर।ुम हम इसका पाऊटर बना लें देखिए शके इसके अलुच में पाउडर बनाते हैं, तो यहां दाल तो पाउडर बड़ी होके, तो व Each leaf ने के पाउडर को शुच बेका तो उसको ओगए अगाधन तो यहां तरन ने बनात दाल के शौड़ी और हम अविए जा दाल की बनाते हैं, तो आपका जो हैं समोसे में यूज कर सकते हैं इसके बिस्कुट आप उतार सकते हैं इसके जो है आप बर्गर में यूज करा सकते हैं इसको समोसे में यूज करा सकते हैं इसको लोगों को जो अच्छे जो है जो नूट्रेंट उनको पहुंचे हैं उनके शरीर में और स्वस्त रहें मतलब आपन बनाए इतनी क्रस्पी बनती है बहुत बढ़िया लेकिन लोगों को पता नहीं है अभी तक इसके बारे में तो जाग रुख हो बटन मश्रूम में इतना वो नहीं होता है बटन मश्रूम के लिए देखिये दो महने लग जाते हैं एक महने कंपोस्ट त्यार करने में और एक मह साल से सालम आराम से कर सकते हैं और जहां पर बटन मश्रूम 10 किलो लगती है यह ओस्टर मश्रूम जो है वही 7 किलो में काम कर चल जाएगा तो सुबधार साब जैसे कि जो किसान भाई हमारी यह चर्चा जी हमारा यह जो है बाचीत देख रहे हैं उनसे आप क्या कहना चाहे भाइन किसान भाई और समाच से भी यह कहना चाहूँगा कि बटन मश्रूम के साथ साथ ओस्टर मश्रूम को भी खाने के प्रियोग में लाएं इसकी पकोड़ी खाएं ब्याशादियों में इसको जो जो मिक्स बेज बंती है उसमें इसको डालें बड़ा फायदा है इसमें और बड़े अच्चेची nutrient इसमें बहुत बढ़िया है। इसके खीर बना कर खा सकते हैं। सूप बना कर इसको कर सकते हैं। ड्राय को रखें आप 2 मेने, 3 मेने। उसके बाद इसको यूज कर सकते हैं। आप बढ़े आराम से। तो सुवेदार साथ, आपने हमारे चैनल के माध्यम से ये जानकारी दी, ये जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद. साथियो, आपने सुवेदार जगदिश सिंग्चोहान को सुना, और उनसे ओस्टर के वारे में उनके विचार सुने, और उनकी ग्रोइंग की हुई जीरो बजट मस्रूम देखी, अगर उनकी ये जानकारी और मेरी कोशिस आपको अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक कर करें, चैनल को सस्क्राइब करें, और घंटी के बटन को जरूर दबाएं, जिससे के आने वाली कोई भी जानकारी चैनल पे आपसे बचना पाए, तो घंटी के बटन को जरूर दबाएं, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, मैं रवीत य रवी जोन फार्मिंग लीडर से